भार्ती जंद्रा पारिटी महिला मोर्चा का जिला सम्मेलन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा महिला विदेग नारी वंदन लोकसभा में पारित होने एवं परिवर्तन संकल्प महासभा में महिलाओं की भागी दरी बढ़ाने के आवान के साथ संपन हुआ बार्दियंत्या पारड़ी महिला मोर्चा के द्वारा प्रगतिनगर स्थित सामुदाईक केंद्र में आगामी 25 सितंबर को जैपूर में होने वाले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की परिवर्तन संकल्प महासभा एवं लोकसभा में महिला विदयक नारी वंदन के पारित होने के खुशी में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद ग्यापित करने हैं तूं महिला सम्मेलन आयजित किया गया महिला मोर्चा के जिला सम्मेलन में विशिष्ट कारी करने वाली महिलाओं का पर्यावरन को हराबरा रखने के लिए ओधा प्रदान सम्मान किया गया महिला मोर्चा के सम्मेलन में जिलाद्यक्ष गोपाल कुमावत ने महिला मोर्चा जिलाद्यक्ष सुनेना अपावत सहमती से संगीता राना को अर्नोद महिला मोर्चा मंडल अध्यक्ष नियुक्त की गोशना की जिला देख्ष कुमावत ने सम्मेलन को संबोधित करते हुए उपस्तित महिला मोर्चाओं की पतादिकारी एवं कारेकरताओं को महिला विधायक के लिए बहुत बद बदाई दी एवं इस अधिनियम का यूग प्रवर्वर्थक अधिनियम बता कर स्वागत किया जिला महामंत्री डाक्टर नारायंडला निनामा ने नारी वंदन अभी अधिनियम के बारे में विस्तार से जान करी दी हम बताया कि किस प्रकार वर्ष 1976 में नारी अधिनियम की रूप रिका त्यार की गई और भारती अंता पारिटी ने किस प्रकार इस अधिनियम को वर्तमान कारिकाल में दोनों साधनों में पारित करवा कर एक कानून बनाया है